गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग का प्रैक्टिस सेट नंबर कितना है, तो यह छठा नंबर है। और इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम लोग क्वेश्चन लाते हैं जो प्रायः जीएस का होता है और उसका आपको आंसर बताना रहता है। और आप भी बत कमेंट कीजिए कि कितना आपका सही हुआ है। क्यों लाभदायक है, क्योंकि जो BPSC का एग्ज़ाम होता है या बिहार दरोगा का एग्ज़ाम मेन होगा या फिर आज ही वैकेंसी आया है, लगभग बाईस सौ सीट है, उसमें भी जो प्री का एग्ज़ाम होगा या कोई भी बिहार संबंधी एग्ज़ाम हो, उसके लिए तो आपको जीएस मस्ट होना ही चाहिए। और इसमें भी आज हम लोग का कितना क्वेश्चन है, तो आज क्वेश्चनों की संख्या पचपन है। अगर इसमें से आप चालीस आपका सही हो जाता है तो आप आराम से जनरल में बिहार का एग्ज़ाम क्या भारत के लेवल पर भी कहीं भी क्वालिफाई कर जाओगे। तो इन्हीं सब बातों के साथ शुरू करते हैं। और जितने भी वीडियो है जो इस प्रैक्टिस सेट का चल रहा है उसका मैंने एक playlist बना दिया हूँ, आप उसे जाकर देख सकते हैं। तो इन्हीं सब बातों के साथ शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है? तो इसका आंसर जानते हैं, सिंपल आंसर है गुजरात। लेकिन अब पूछिए, इतना आसान क्वेश्चन क्यों पूछा? महत्वपूर्ण इसलिए है कि बार बार पूछ देता है कि बताइए पश्चिम वाले राज्य कौन है, पूर्व वाला राज्य कौन है, गुजरात के बाद किसका तटरेखा सबसे बड़ा है, या कितने राज्य हैं जो जिनकी सीमा समुद्र से मिलती है। तो उस तरह का कैसे बनाएंगे तो देख लेते हैं। सिंपल इसी तरह का ना, बात दक्षिण भारत है, यहाँ पर एक क्या है, गुजरात है। गुजरात के बाद इसकी सीमा किसे, तो यहाँ पर महाराष्ट्र ही बड़ा राज्य, बहुत बड़ा, छोटा सा यहाँ पर महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच में गोवा है। फिर यहाँ पर एक बड़ा राज्य कर्नाटक है और छोटा सा इस तरह का केरल है। यहाँ पर तमिलनाडु हो गया और यह कौन है, तो यह आंध्र प्रदेश है। और यहाँ पर उड़ीसा भी एक बड़ा राज्य है और यह पश्चिम बंगाल यहाँ पर पड़ता है। तो कुल कितना राज्य हो गया, पश्चिम बंगाल एक, उड़ीसा दो, आंध्र प्रदेश तीन, तमिलनाडु चार, केरल पाँच, महाराष्ट्र छः, गोवा सात, सॉरी महाराष्ट्र आठ और गुजरात नौ। ये तो नौ राज्य हो गए। इसी तरह तरह केंद्र शासित प्रदेश से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वह कितना है। तो यहाँ पर देखिए दमन दीव और नागर हवेली पहले तो दो केंद्र शासित प्रदेश से, लेकिन अब वो एक ही हो गए हैं। तो यहाँ पर दमन ये गुजरात का ही इनक्लेव था, एक इधर था और इधर दमन दीव था, और यहीं पर दादर और नगर हवेली, तो यह भी एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी सीमाएं समुद्र से मिलती है। दूसरा पुडुचेरी, पुडुचेरी का कुछ भाग केरल में है, कुछ पुडुचेरी खुद यह कहाँ है, तो यह तमिलनाडु में है। और यनम ये यहाँ है, तो ये सॉरी माहे, तो माहे आंध्र प्रदेश में है, एनम कहाँ है, तो तमिलनाडु में है। ये सब केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी सीमा रेखाएं समुद्र से मिलती है। और पूरब में कौन सा इलाका है, तो पूरब में आपका ये अंडमान निकोबार है और पश्चिम में अरब सागर में प्रवाल भित्ति वाला द्वीप, क्या नाम है इसका, तो यह लक्षद्वीप है। आगे बढ़ते हैं।
हिमालय का ज़्यादा चौड़ा हिस्सा स्थित है। हिमालय का ज़्यादा चौड़ा हिस्सा कहाँ स्थित है तो बताइए, गेस कीजिए। हिमालय हम लोग जानते हैं कि हिमालय कैसा है, तो वह धनुष के जैसा है, इस तरह से है। यानी पश्चिम में हिमालय, यहाँ पर पामीर घाट है, इससे फिर हिमालय किधर तो दक्षिण की तरफ मुड़ जाती है और यहाँ पर नामचा बरवा है, और इससे भी हिमालय यहाँ पर भी पूरब में यह म्यांमार और हिमालय के बीच, म्यांमार और भारत के बीच में जो सीमा रेखा है उसको क्या कहते हैं, तो यह एराकान योमा। और यह पश्चिम में है तो पश्चिम में एक गांठ निकलता है जो पामीर के पर्वत की तरफ जाता है, एक सुलेमान और किरथर रेंज पाकिस्तान में है, और चीन में यहाँ पर कुलून सेन, तियानसेन बहुत तरह के पर्वतमालाएँ हैं। बीच का यह भाग भाग क्या है तो तिब्बत प्लेटू है। हिमालय है तो हिमालय के मुख्य रूप से तीन भाग हैं, महान हिमालय, उसके बाद उसके दक्षिण में मध्य हिमालय, और सबसे लेटेस्ट या सबसे नया तो यह शिवालिक है। और हिमालय, तो हिमालय से पहले की भी कुछ रचना है, उसका क्या नाम है, सबसे पहले काराकोरम आता है, फिर लद्दाख है, जास्कर, यहाँ पर कैलाश मानसरोवर की पहाड़ियाँ हैं आदि, ये सब पार हिमालय की पहाड़ियों के नाम हैं। अब हिमालय, तो हिमालय चौड़ा कितना अधिक हो गया, तो हिमालय पश्चिम में अधिक चौड़ा है और पूरब में यह हिमालय पतला हो गया है, क्योंकि यहाँ पर आते आते तो शिवालिक भी विलुप्त है। पश्चिम में यह हिमालय लगभग 500 किलोमीटर चौड़ा है और पूर्व में मात्र 100 से 150 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। तो इसका उत्तर क्या होगा, तो हिमालय का ज़्यादा चौड़ा स्थित भाग किधर होगा, तो यह पश्चिम हिमालय यानी जम्मू और कश्मीर में। यहाँ देखिए तीसरा, अक्ष संघीय बंक किस एक का अभिलक्षण उदाहरण है। हम लोग तो जानते हैं कि हिमालय क्या है, मोड़दार पर्वत है, और अरावली क्या है, अपशिष्ट पर्वत, विंध्य क्या है, तो यह भी अपशिष्ट पर्वत का ही उदाहरण है। लेकिन जो सतपुड़ा है यह क्या है, तो यह फोल्ड माउंटेन है। क्या नाम है इसका, फोल्ड माउंटेन, या इसको कहिए कि फॉल्स माउंटेन है। यह पहाड़ नहीं है, यह भ्रंश की देन है। अतः इसका उत्तर क्या होगा, तो सतपुड़ा। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, मुख्य सीमा भ्रंश यानी मेन फॉल्ट बाउंड्री स्थित है कहाँ है, यह हिमालय से संबंधित है। हम लोग जानते हैं कि सबसे दक्षिण में क्या है, सॉरी सबसे उत्तर में तो ट्रांस हिमालय, उसके बाद सबसे बड़ा महान हिमालय, फिर उससे छोटा लघु हिमालय और सबसे लास्ट शिवालिक है। तो ये जो ऊपर हेलीकॉप्टर से अगर जाइएगा ऊपर से देखिएगा तो सबका लगेगा कि जैसे कि सब अलग अलग बटा हुआ है। यही इन सबका नाम है, जैसे कि हिमालय, महान हिमालय और ट्रांस हिमालय, इन दोनों के बीच में जो होगा इस फॉल्ट का भी नाम है। इसी तरह से महान हिमालय और लघु हिमालय के मध्य में इसका भी नाम है। इसी तरह लघु हिमालय यानी और, और शिवालिक, इसके मध्य में है जो फॉल्ट, इसका भी एक नाम है। तो जो महान हिमालय और लघु हिमालय है, यहाँ देखिए बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच उसका नाम क्या है, उसका नाम है सेंट्रल फॉल्ट और C F central fault line, यह नाम है इसका सेंट्रल फॉल्ट लाइन, बृहद हिमालय व लघु हिमालय के मध्य। वहीं लघु हिमालय व शिवालिक के बीच इसका नाम क्या है? तो main boundary fault M B F नाम है। इसी तरह ट्रांस हिमालय व बृहद हिमालय के मध्य इसका भी नाम सेम यही है, मेन बाउंड्री फॉल्ट है। आगे बढ़ते हैं। जम्मू कश्मीर राजमार्ग पर जवाहर सुरंग संबंधित है। तो जम्मू कहाँ है, किससे संबंधित है, यहाँ देख लीजिए, यह पीर पंजाल श्रेणी से है। आगे बढ़ते हैं। कश्मीर घाटी को सिंधु नदी घाटी से कौन सी श्रेणी अलग करती है? तो सिंधु नदी यह अपना क्या है, तो यह कश्मीर हो गया। सिंधु नदी इस तरह से होकर आती है और पाकिस्तान में चली जाती है। तो सिंधु नदी लद्दाख में, तो एक तरफ उसका क्या है, तो लद्दाख श्रेणी आता है और अपोजिट साइड इधर काराकोरम है। तो यहाँ क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी नदी, यहाँ देखिए, कश्मीर घाटी को सिंधु नदी घाटी से कौन सी श्रेणी अलग करती है? तो यानी कश्मीर सिंधु नदी क्या करेगा, तो मुख्य रूप से यह ट्रांस हिमालय, तो सिंधु नदी के उत्तर में ट्रांस हिमालय और सिंधु नदी के दक्षिण में बृहद हिमालय समान सा उत्तर है, यानी इसका ऑप्शन सी होगा। दो तीखे मोड़ निम्न में से किस एक का अभिलक्षण है? तो यह हिमालय का है। हम लोग जानते हैं कि हिमालय की इस तरह का हिमालय है, यानी सॉरी गलत हो गया, हिमालय कैसा है तो धनुष के जैसा है, इस तरह का हिमालय है। यहाँ पर क्या है तो नागा पर्वत या नंगा पर्वत कहिए इसको। तो हिमालय का आकार कैसा है, तो हिमालय चाप के जैसा है। तो हिमालय का में जो पश्चिम है हिमालय, तो हिमालय जो पश्चिमी हिमालय है वह सिंधु नदी उसको के पास से, यानी नागा पर्वत, यानी भारत का सबसे ऊंचा पर्वत कौन है पीओके में, तो गॉडविन ऑस्टिन, उसी के पास से सिंधु गॉर्ज बनाता है सिंधु नदी, और वहीं से सिंधु नदी डायरेक्ट यू टर्न कहिए उसको, और वह लेकर उत्तर और सॉरी दक्षिण और पश्चिम की ओर मूवमेंट होता है। तो यहीं पर हिमालय का भी मूवमेंट है, तो उसका नाम क्या है, तो वह नंगा पर्वत के पास से। और इसी तरह पूरब में नामचा बरवा से सिंधु नदी यू टर्न लेती है और वह इंडिया में प्रवेश करती है। तो यहाँ भी हिमालय भी यू टर्न लेता है लगभग, तो वह नामचा बरवा के पास से। तो इसका उत्तर सातवें का ए। निम्नलिखित में से सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? तो इसमें से सबसे नया पर्वत कौन है? तो जो हिमालय का फुट हिल्स है, यानी शिवालिक की बात है। अरावली सबसे पुराना, अन्नामलाई यह भी पुराना है लेकिन यह दक्षिणी पठार की पर्वत है, लेकिन अरावली से पुराना न है। और विंध्य यह नया है लेकिन हिमालय से प्राचीन है। निम्नलिखित में से किसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है? तो नेपाल में एवरेस्ट को सागर माथा कहकर लोग पुकारते हैं। निम्न में से किस दर्रे से होकर जवाहर सुरंग गुजरती है? तो यह पीर पंजाल से होकर ही गुजरती है। गंगा के मैदान में मृदा के उपजाऊ होने का क्या कारण है? नॉर्मल बात है, वार्षिक बाढ़ एवं नवीन जलोढ़ मिट्टी, जिसके कारण यह क्षेत्र अत्यधिक उपजाऊ है।
बारहवा, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विकसित है? तो हम लोग जानते हैं कि प्रायद्वीपीय पठार कैसे बना, तो यह लावा के निक्षेप से बना हुआ है और उसका जब अपरदन हुआ तो आज काली मिट्टी के रूप में विकसित क्षेत्र है। तो क्या उत्तर होगा? तो बारहवें का ए यानी काली मिट्टी। भारत में पाई जाने वाली कौन सी मिट्टी क्रिटेशियस युग के में दरारी उद्भेदन से निक्षेपित पदार्थ से बना है? तो दरार से क्या निकलता है? लावा। तो लावा से बना हुआ कौन मिट्टी है इसमें गेस कीजिए, तो वह काली मिट्टी है। तो तेरहवें का ऑप्शन बी सही होगा। निम्न में सबसे अधिक समृद्ध मिट्टी कौन सी है? तो सबसे अधिक समृद्ध मिट्टी तो जलोढ़ मिट्टी यानी गंगा के मैदान की मिट्टी। उत्तर प्रदेश में निम्न में से कौन सी मिट्टी का क्षेत्र सबसे ज़्यादा है? उत्तर प्रदेश यानी गंगा के मैदान की बात है, तो गंगा के मैदान में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी है? तो हम लोग जानते हैं कि जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मतलब ही होता है जल के द्वारा बहाकर लाया गया मिट्टी, तो मतलब जलोढ़। भारत में किस मिट्टी का विस्तार सर्वाधिक क्षेत्र पर है? तो यह जलोढ़ की बात हो रही है। भारत में काली मिट्टी के निर्माण में सहायक शैल कौन सा है? तो काली मिट्टी किसी प्राचीन पर्वत का ही विखंडित रूप है, तो लावा, लावा के जमाव से, तो लावा के जमाव में क्या होगा? तो आग्नेय चट्टान, उसका नाम क्या होता है? ग्रेनाइट का या बेसाल्ट, तो यह बेसाल्ट का विखंडित रूप है। निम्नलिखित में से कौन सी मृदा भारत के में तैंतालीस दशमलव सात परसेंट भाग में फैला हुआ है? तो कौन सी? तो है, सॉरी यह काली नहीं होगा, वह जलोढ़ मिट्टी है। कौन? तो जलोढ़ मिट्टी। आगे बढ़ते हैं, नवीन जलोढ़ मृदा को और किस नाम से जाना जाता है? तो नवीन जलोढ़ मृदा है, इसका और क्या नाम है? उसका नाम है खादर, याद कीजिए। आगे देखते हैं, लेटराइट मिट्टी से निम्नलिखित में से कौन सी फसल संबंधित है? लेटराइट मिट्टी यह निक्षालित मिट्टी के रूप में प्रसिद्ध है क्योंकि इसमें यह वैसे क्षेत्र में पाई जाती है जहाँ पर अत्यधिक वर्षा होती है, जिसके कारण इसका जो उर्वरकपन है वह वहाँ से अपरदित हो जाता है। तो इसमें क्या होगा? गेहूं चावल की खेती तो न हो पाएगी, यह मुख्य रूप से बागानी फसलों के लिए ही लाभदायक है। लेटराइट मिट्टी के निर्माण के लिए कौन उत्तरदायी है? तो यही अपक्षालन एवं केशिका क्रिया। भारत के प्रायद्वीपीय पठार पर किस प्रकार की मिट्टी का अभाव है? तो यहाँ देखिए, ये पॉडजोल, काली, लाल व पीली लेटराइट, तो ये तीनों मिट्टियाँ तो आपको दक्षिण भारत में मिल जाएगी, लेकिन पॉडजोल यानी जलोढ़ मिट्टी का अभाव है। आगे बढ़ते हैं, लेटराइट मिट्टी का निर्माण होता है। लेटराइट मिट्टी का उपयोग किस क्षेत्र में होता है? ये क्वेश्चन का मतलब यह है, कृषि कार्य के लिए, बागानी कार्य के लिए, या भवन निर्माण के लिए, या बर्तन निर्माण के लिए। लेटराइट, लेटराइट का मतलब ही होता है कि ईंट, यानी कि यह भवन निर्माण के लिए उपयुक्त मिट्टी है। इसका जो ईंट बनेगा वह एकदम रेड, लाल लाल होगा।
किस प्रकार की मिट्टी अधिकतम पानी संजोए रखने की क्षमता रखता है? तो उसका नाम क्या होगा? जो सबसे अधिक पानी संजोए रखने की क्षमता है, दोमट, बलुई, लाल या मटियार। तो उसका नाम है मटियार मिट्टी। यानी यह बल, अगर बलुई रहता तो बलुई होता, लेकिन दोमट मिट्टी की बात, दोमट से भी अधिक मटियार इसका लोकल नाम है। पीत मिट्टी मुख्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? यह कोई मिट्टी नहीं है, लाल मिट्टी ही है, लेकिन जहाँ पर अत्यधिक वर्षा होती है तो वह पानी के कारण इसका रंग पीला पड़ जाता है। तो यह कहाँ? तो यह केरल में पाई जाती है। एक हॉर्स पावर बराबर, तो एक हॉर्स पावर बराबर क्या होता है? तो हम जानते हैं कि ताकत यानी कि बल किसमें मापा जाता है? शक्ति। तो शक्ति को मापने का जो इकाई है उसको कहते हैं वाट। तो एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। निम्नलिखित में से एक मशीन का, उसमें मशीन का उदाहरण है। बताइए कि इसमें मशीन कौन है? कुर्सी मशीन है, चेन मशीन है, इमारत या उत्तोलक। जो यह उत्तोलक मशीन है जो भार उठाने का काम करता है। शक्ति का मूल स्रोत क्या है इसमें से? पृथ्वी है, सागर है, विद्युत उत्पादन केंद्र हुआ या सूर्य। तो सब कुछ सूर्य से ही है। सूर्य के कारण ही पृथ्वी है, पूरा संसार है। सूर्य जिस दिन खत्म उस दिन मानो क्या है, पूरी पृथ्वी ही खत्म हो जाएगी। एक किलोग्राम पानी का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए कितने जूल मैकेनिकल शक्ति खर्च करना पड़ता है? याद कर लीजिए, इकतालीस सौ छियालीस जूल मैकेनिकल शक्ति की आवश्यकता पड़ती है। किसकी कैलोरिक दर सबसे अधिक है? कोयला, मिट्टी का तेल, गोबर गैस या हाइड्रोजन? तो यह हाइड्रोजन भविष्य का ईंधन है। इकतीस नंबर, किन आणविक शक्ति में सबसे कम आवेश होता है? हम लोग जानते हैं कि कौन कौन होगा, तीन कण पढ़ाए पड़ते हैं हम लोग, अल्फा, बीटा और गामा। तो अल्फा क्या होता है? पॉजिटिव। बीटा क्या होगा? निगेटिव। लेकिन यह तो यह तो न्यूट्रल होता है। कौन? तो गामा किरण। तो इकतीस का आंसर में आणविक शक्ति में सबसे कम आवेश होता है, यह गामा तो क्या होगा? तो यह न्यूट्रल होगा। और अगर सबसे शक्ति की बात हो रही है, पावर, सबसे कम पावर किसका होगा? वेधन क्षमता। तो वेधन क्षमता किसका होगा? तो अल्फा किरण का सबसे कम वेधन क्षमता की बात है यहाँ पर। दूध में कमी होता है, दूध हम लोग जानते हैं कि दूध माँ का दूध है, सब कुछ होता है, लेकिन उसमें कुछ तत्व नहीं होता, जैसे विटामिन सी। यह केवल और केवल कच्चे फल या खट्टे फलों में ही पाया जाता है। प्रोटीन की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? तो प्रोटीन की कमी से एक बीमारी होता है, उसका नाम क्या है? तो क्वाशियोरकर। क्या नाम है? क्वाशियोरकर। यह बच्चों में होता है। और विटामिन डी की कमी से हड्डी, तो बड़े लोगों का होगा तो रिकेट्स कहेंगे, और बच्चे को होगा तो ऑस्ट्रोमलेशिया होगा। और जैनोफथेलिमा, यह आँख की बीमारी है, यानी कि आँख से कम दिखाई देगा।
और जीमोन के बीजों की मिलावट की जाती है। तो आर्जीमोन के बीजों की मिलावट किसमें की जाती है? तो यह खाद्य पदार्थ है। इसका उदाहरण जानते हैं, तो यह सरसों के बीज में मिला दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, किस रासायनिक प्रदूषक से मिनी माता बीमारी होती है? तो मिनी माता कहाँ है? तो यह जापान का शहर है और वहीं पर मछली खाता है। जापान के लोगों का मुख्य खाद्य क्या है? तो मछली। मछली खाने से कुछ बीमारी हो गया, तो बाद में पता चला कि वहाँ की कंपनी ने पारे का अत्यधिक मात्रा में उत्सर्जन समुद्र में कर दिया था, जिससे क्या हो गया? तो मिनी माता बीमारी। सीसा, इससे भी एक बीमारी होता है, उसका नाम क्या है? उससे आदमी के तंत्रिका तंत्र या नर्व सिस्टम पर असर पड़ता है। तांबा, तांबा से विल्सन रोग हो जाता है। और एस्बेस्टस, तो इससे भी तो सिलिकोसिस या शायद इसी तरह का कुछ नाम है जिससे बीमारी होता है, जिससे फेफड़े में कैंसर हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी वायरल बीमारी है? प्लेग, टाइफाइड, कॉन्जक्टिवाइटिस या स्लीपिंग सिकनेस। उसका नाम क्या है? यह है कॉन्जक्टिवाइटिस। आगे बढ़ते हैं, एफ्लाटॉक्सिन उत्पन्न किए जाते हैं। तो एफ्लाटॉक्सिन बताइए किस चीज़ से बनता है? उसका स्टेफाइलोकोकस, क्लोस्ट्रीडियम, अर्जी, अस्पर्जिलस या सैल्मोनेला से। किस से क्या बनता है? तो एफ्लाटॉक्सिन उत्पन्न किए जाते हैं। यह एंटीबायोटिक की बात हो रही है तो उसका नाम क्या है? तो अस्पर्जिलस, यह एक कवक की बात हो रही है। गन्ने का नाश जीव रोग कौन सा है? तो गन्ने का नाश जीव रोग उसका नाम है पिंक बोरर। यानी उससे क्या हुआ? तो गन्ने का जो तना रहता है वह सड़ जाता है, उसमें छिद्र हो जाता है। उनचालीस नंबर में क्या है? खाद्य बीजों को स्टोर करने के लिए कितना नमी चाहिए? तो बहुत कम चाहिए, मतलब चौदह प्रतिशत से भी कम, तब आपका खाद्य जो बीज है वह खराब न होगा। बच्चों में बीमारी की रोकथाम के लिए सबसे अच्छा उपाय क्या है बताइए? तो सबसे अच्छा उसका उपाय है उसको वैक्सीन लगवा दीजिए। उपवास से तो कमज़ोर हो जाएगा। अच्छा भोजन तो यह सप्लीमेंट हो सकता है, फीड सप्लीमेंट स्वस्थ रखने के लिए, लेकिन कोई बीमारी आएगा वायरल डिजीज तो उसके लिए तो वैक्सीन ही करना चाहिए। और पाश्चुराइजेशन तो यह तो दूध का प्रक्रिया है जिसमें दूध को टिकाने की प्रक्रिया यह है। धरती की बाह्य परत को क्या कहते हैं? हम लोग जो धरती देखते हैं जिस पर हम लोग रहते हैं उसकी बात हो रही है, यानी हम लोग तो कहेंगे पपड़ी, लेकिन उसका नाम क्या है? जैसे चट्टान का बना है, यानी यह लिथोस्फेयर। बायोस्फीयर यानी जिसमें जीव मंडल या जीव जंतु रहते हैं। स्ट्रेटोस्फीयर तो सबसे पहले क्या होगा, मान लेते हैं कि यह पृथ्वी हो गया, तो सबसे ऊपरी परत इसका क्या नाम होता है? तो उसको कहते हैं हम लोग ट्रोपोस्फियर, यानी इसमें तमाम मौसमी घटनाएं होती हैं। उसके ऊपर एक और परत इस तरह का रहता है जो विषुवत रेखा पर पतला लेकिन ध्रुवों पर मोटा, तो उसको क्या कहेंगे? स्ट्रेटोस्फीयर। तीसरा नंबर पर मीजोस्फीयर, चौथा आयनोस्फीयर और पांचवा बाह्यमंडल। इसी तरह पृथ्वी है, ये है, यहाँ देखिए ये इसका एक केंद्र है, केंद्र से ऊपर यहाँ यह क्या होगा? तो कोर, कोर के ऊपर तो मेंटल और ऊपर परपटी की बात है, तो वही यह लिथोस्फीयर है। ताप का सबसे अच्छा चालक कौन होता है? तो उसका नाम है चांदी। आगे बढ़ते हैं, किस वैज्ञानिक ने सुपर कंडक्टिविटी की खोज की थी? तो उनका नाम क्या है? याद कर लीजिए, कैमरलिंग ने। कौन? तो कैमरलिंग ने। और आगे देखते हैं, किसको सर्वाधिक विलय कहते हैं? तो सर्वाधिक विलय सबसे अच्छा कौन है? तो हर कोई जानता है, चीनी है, सल्फोरिक अम्ल H two S O four, तो यह तो बैटरी में एसिड के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और अल्कोहल से भी बार बार क्वेश्चन आता है, मेथिल अल्कोहल, एथिल अल्कोहल, या ठंडे के दिनों में हम लोग गाड़ी का जो रेडिएटर है उसमें किसी पदार्थ का उपयोग करते हैं, या जहाँ पर ठंडा क्षेत्र है वहाँ पर तापमापक के रूप में पारे की जगह पर किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो सब अल्कोहल होगा। कौन सा बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट नहीं है इसमें? गोबर, चावल का छिलका, लकड़ी, ऐसे तो गल जाएगा, खराब हो जाएगा, समय के साथ विलुप्त हो जाएगा, लेकिन प्लास्टिक ही तो आज समस्या बनी हुई है। अंग्रेजी द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या था? फोर्ट, ये फोर्ट होगा, Saint David, Fort Saint Andrews, Fort Victoria या फोर्ट विलियम। तो जो फोर्ट विलियम था इसी को लेकर ना विवाद शुरू हुआ था, यही कौन है? तो फोर्ट विलियम। भारत है, यहाँ देखिए अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? एक क्वेश्चन उठता है। तो अंग्रेजों ने भारत में पहली अपनी फैक्ट्री अस्थायी तौर पर सूरत में स्थापित की थी, और अस्थायी तौर पर तो मछलीपट्टनम यानी दक्षिण में। उनचास नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी बस्ती भारत में फ्रेंच बस्ती नहीं थी? बताइए इसमें से। हम लोग जानते हैं पंडिचेरी, गोवा, माहे, चंद्रनगर। तो चंद्रनगर, माहे यानी पंडिचेरी का ही इलाका है, पंडिचेरी ये सब तो पुर्तगाली बस्ती, सॉरी फ्रेंच बस्ती थे, लेकिन गोवा कभी नहीं फ्रेंच या अंग्रेजों की बस्ती रहा, यह हमेशा से ही पुर्तगाली बस्ती था। भारत में डच का प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था? तो डच, डचों का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश यह मछलीपट्टनम यानी दक्षिण भारत ही था। निम्न में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज था? उसका नाम क्या था? आज जो ड्रैगन परेशान किए हुए है यह ड्रैगन सब दिन से है, उसका नाम था रेड ड्रैगन। और उसमें आया कौन था? तो अंग्रेज अधिकारी, उसका नाम क्या था जानते हैं? वह हेक्टर नामक जहाज पर बैठा था, लेकिन हेक्टर तो इसमें है नहीं। और पहला जो अंग्रेज आया था उसका नाम तो आप कमेंट कीजिएगा।
उन्नीस सौ, यहाँ देखिए सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की छूट दे दी गई थी? उस जगह का नाम क्या था? आज का जो कलकत्ता शहर है उसका कासिम बाजार था। अंग्रेजों ने निम्नलिखित स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार स्थापित किए वो बताइए कौन सा है। सबसे पहले अंग्रेज किधर गया? वो सबसे पहले अंग्रेज सूरत में स्थापित होता है, फिर मद्रास, मद्रास के बाद में बम्बई और सबसे अंत में कलकत्ता, यानी ऑप्शन डी की बात है। यहाँ देखिए सूरत 1613, मद्रास सोलह सौ उनचालीस, बम्बई सोलह सौ सतासी और कलकत्ता सोलह सौ अंठानवे में पूर्ण रूप से उसके स्वामित्व में आ जाती है। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन कब हुआ? इसको गठन करने वाला कौन था? तो लुई चौदहवें के काल में कोलबर्ट मंत्री था, उसने गठन किया था। और यह कब की घटना है? तो यह बहुत बाद में, अंग्रेज तो आ गए थे सोलह सौ ईस्वी में ही, लेकिन यह सोलह सौ चौंसठ ईस्वी की बात है। भारत में आलू की फसल शुरू किसने किया था? और कोई भी फसल, कोई भी कुछ चला है या कोई प्रेस कुछ भी लाने का श्रेय अगर किसी को है भारत में तो कौन है? तो वह पुर्तगाली है। अंग्रेज कुछ न लाए थे, यह सिर्फ और सिर्फ यहाँ से ले जाने के चक्कर में लगे हुए थे। तो ये आज हम लोग का क्या था, तो पचपन क्वेश्चनों का यह सेट था। आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। इसके बाद में फिर मिलेंगे तो फिर अगली बार एक कुछ इसी तरह का एक नए सेट के साथ। तब तक धन्यवाद।